नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है dk General Studies में। दोस्तों, आप सभी के लिए छत्तीसगढ़ व्यापम में जो हैंडपंप तकनीशियन का पोस्ट निकली है 188 पदों के लिए, उसका यहाँ पर मैं क्लास लेकर आया हूँ, जो कि छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान का यह दूसरा क्लास है। कंटिन्यू आप सभी के लिए यहाँ पर डेली दो से तीन क्लास आएगा, तो आप सभी चैनल से जुड़ जाइए। जो भी अभ्यर्थी चैनल में पहली बार आए हैं, जो भी हैंडपंप तकनीशियन की तैयारी कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल घंटी के जो ऑल बटन उसको भी प्रेस कर लें। और जो भी अभ्यर्थी को अच्छा लगे तो लाइक करिए, साथ ही साथ आपके जितने भी दोस्त हैं उन तक शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए मैं यहाँ पर क्लास स्टार्ट करता हूँ। और यहाँ पर यह छत्तीसगढ़ का दूसरा क्लास है। छत्तीसगढ़ का आपका यहाँ पर 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आप सभी के लिए। छत्तीसगढ़ आप सभी पहले से पढ़े हुए हैं, तो इसको आपको मजबूत बनाना जरूरी है। बहुत सारे अभ्यर्थी, तो मैं यहाँ पर लगभग छत्तीसगढ़ की पूरी तैयारी कराऊंगा, साथ ही साथ जीएस के पार्ट्स का पूरी तैयारी और करंट अफेयर के। यहाँ पर 40 प्रश्नों का मैं जो तैयारी है, 40 क्वेश्चन जो 40 अंकों का रहेगा, जो सामान्य ज्ञान का संपूर्ण तैयारी मैं यहाँ पर करवाऊंगा लगभग बीस, बीस इक्कीस दिनों में। तो आप सभी चैनल से जुड़ जाइए। और आप सभी के लिए यहाँ पर मैं एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया हूँ, जो कि हैंडपंप तकनीशियन के लिए, जिसमें आपको जितने भी क्लास यहाँ पर मैं कराऊंगा उसका पीडीएफ आपको उपलब्ध कराई जाएगी। साथ ही साथ कुछ इंपॉर्टेंट जानकारियाँ भी, कैसे तैयारी करना है या अन्य कुछ भी डाउट्स हो आपको तो पूछ सकते हैं। इस तरह से एक व्हाट्सएप ग्रुप रहेगा, उस पर आप जुड़ सकते हैं, जो कि मेरा नंबर है व्हाट्सएप वाला नंबर सेवन एट टू एट, उसके बाद आपको टू फाइव और उसके बाद थ्री एट फोर वन, इस पर आपको व्हाट्सअप करनी है। और जैसे व्हाट्सअप करेंगे वहाँ पर रिप्लाई दिया जाएगा और जितने भी यहाँ पर क्लास होगा उनका पीडीएफ उस पर दी जाएगी, आपके व्हाट्सअप पर उस ग्रुप में डाल दिया जाएगा। तो आप जिसको भी जुड़ना है, जो भी तैयारी कर रहे हैं सीरियसली, क्योंकि समय बहुत कम है, तो आप जल्दी से जुड़ सकते हैं। और उस पर आपको डिटेल बताई जाएगी कैसे आपको जुड़ना है। आपको लिख के भेजनी है कि हाय हेलो वो हैंडपंप तकनीशियन ग्रुप में जुड़ना है, ऐसा करके, तो वहाँ पर आपको रिप्लाई दिया जाएगा। तो चलिए यहाँ पर मैं क्लास स्टार्ट करता हूँ, जिसमें 25 प्रश्न पूछे जाएंगे आप सभी के लिए। तो सबसे पहले यहाँ पर जो क्वेश्चन है, इस राज्य का निम्नलिखित में से कौन सा शहर चौराहों का नगर के नाम से जाना जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो रायपुर है, बिलासपुर, अंबिकापुर, जगदलपुर। तो इसका राइट आंसर यहाँ पर जगदलपुर हो जाएगा। जो शहर है चौराहों का शहर जगदलपुर, जो कि बस्तर का जिला मुख्यालय है, बस्तर जिला का जगदलपुर जिला मुख्यालय है, इसलिए इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला, छत्तीसगढ़ राज्य के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो दीनचंदन सहाय जी, कृष्ण मोहन सेठ, ई राघवेंद्र राव व रामदास टंडन जी। बेसिक क्वेश्चन से मैं यहाँ पर स्टार्ट कर रहा हूँ, तो आप सभी को यहाँ पर अच्छे से पढ़ना है। तो उसका पहला आंसर, सही आंसर ए हो जाएगा, दिनेश चंदन सहाय जी थे। अगला है, रायपुर कमिश्नरी कब बना? तीसरे नंबर का क्वेश्चन है, रायपुर कमिश्नरी कब बना है? तो अठारह सौ पैंसठ, अठारह सौ छिहत्तर, अठारह सौ अस्सी या अठारह सौ पचासी। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, अठारह सौ पैंसठ में रायपुर कमिश्नरी बना है। ये भी क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो अगला क्वेश्चन है, दिसंबर 2011 में छत्तीसगढ़ में जिलों की संख्या कितनी थी? मतलब जो दिसंबर 2011 है उस तक छत्तीसगढ़ में जिलों की संख्या तो सत्ताईस, सोलह, अठारह, छब्बीस, तो इसका राइट आंसर यहाँ पर अठारह हो जाएगा। दिसंबर 2011 में दो जिलों की संख्या छत्तीसगढ़ में अठारह थी, उसके बाद जस्ट यहाँ पर बढ़ा हुआ है, बारह में लगभग यहाँ पर दस से बारह जिला बना था। उसके बाद यहाँ पर अगला क्वेश्चन है पाँचवा नंबर, कोरबा जिले से स्पर्श नहीं है। तो कोरबा जिले से कौन कौन सा यहाँ पर स्पर्श नहीं होता? बिलासपुर है, कोरिया है, बलरामपुर है, सूरजपुर है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर यहाँ पर बलरामपुर हो जाएगा, जो कि कोरबा जिले से स्पर्श नहीं करता। अगला है छत्तीसगढ़ कितने राज्यों से घिरा हुआ है? तो छत्तीसगढ़ यहाँ पर देख सकते हैं छः है, सात है, पाँच है, आठ है। तो छत्तीसगढ़ है यहाँ पर सात राज्यों से घिरा हुआ है, उसको आपको जानना बहुत ज़रूरी है। अगला है सरगुजा बेसिन की संरचना में किस क्रम की चट्टानें अधिक हैं? सरगुजा जो बेसिन की संरचना में किस क्रम की चट्टानें अधिक हैं? तो कड़प्पा है, विंध्याचल, गोंडवाना, धारवाड़। तो सरगुजा जो ऊपरी क्षेत्र है, उत्तरी क्षेत्र है, वहाँ पर किसकी यहाँ पर अधिकता है? तो गोंडवाना। तो जो सरगुजा है वहाँ पर गोंडवाना मतलब कोयले की प्रमुखता है, कोयले सबसे ज़्यादा सरगुजा क्षेत्र में ही निकाली जाती है, तो गोंडवाना उसको आप याद कर सकते हैं, जो कि कोयले के क्षेत्र के लिए। उसके बाद अगला क्वेश्चन है अलबका पहाड़ी किस जिले में स्थित है? तो दंतेवाड़ा, बीजापुर, नारायणपुर, बस्तर। तो अलबका पहाड़ी किस जिले में स्थित है? तो इसका सही आंसर यहाँ पर बीजापुर हो जाएगा, बीजापुर जिले में अलबका पहाड़ स्थित है। अगला है बस्तर के ढालों पर पाई जाने वाली मिट्टी को कहते हैं। तो बस्तर के जो ढालों में पाई जाने वाली मिट्टी है उसको क्या कहते हैं? बस्तर मतलब निचली दक्षिणी क्षेत्र में, तो टीकरा है, माल है, मरहान, गभार। तो इसका राइट आंसर यहाँ पर टीकरा हो जाएगा। बस्तर के जो ढालों में जो मिट्टियाँ पाई जाती हैं ढलान क्षेत्र में, उसको टिकरा कहा जाता है। अगला है दसवां नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा कर्क रेखा के सर्वाधिक निकट है? तो कर्क रेखा जो है छत्तीसगढ़ से गुजरी हुई है, उसके सर्वाधिक निकट कौन सा शहर है? तो बैकुंठपुर, रायगढ़, कवर्धा, कोरबा। तो इसका सही उत्तर बैकुंठपुर हो जाएगा, जो कि कर्क रेखा के सर्वाधिक निकट में स्थित है। ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है छत्तीसगढ़ राज्य का सबसे ठंडा स्थान है। तो छत्तीसगढ़ राज्य का सबसे ठंडा स्थान कौन सा है? तो चांपा है, अंबिकापुर, बस्तर, राजिम। तो छत्तीसगढ़ का जो सबसे ठंडा स्थान अंबिकापुर है, जो कि सरगुजा जिले में स्थित है और जो कि जिला मुख्यालय है सरगुजा का। और सबसे गर्म चांपा शहर है, जो कि जांजगीर चांपा में स्थित है। अगला क्वेश्चन, तेल नदी किस तहसील में प्रवाहित होती है? जो तेल नदी है कौन से तहसील? तो नगरी, देवभोग, बिंद्रानवागढ़, सरायपाली। तो बारह का सही आंसर यहाँ पर देवभोग हो जाएगा, जो कि राजिम के यहाँ पर आसपास। तो तेल नदी किस तहसील में? देवभोग तहसील में यहाँ पर प्रवाहित होती है। अगला है तेरहवां नंबर, शिवनाथ की सहायक नदी में शामिल नहीं है। शिवनाथ जो नदी है छत्तीसगढ़ की प्रमुख नदी है, आपका तो शिवनाथ नदी की कौन कौन से सहायक नदी में शामिल नहीं है, जिसमें अमनेर है, हाफ है, तांदुला है, हसदेव है, तो कौन सी नहीं है? तो नहीं है तो आइए देख लेते हैं। तो हसदेव जो कि शिवनाथ की सहायक नदी में शामिल नहीं है, शिवनाथ की सहायक नदी अमनेर है, हाफ है, तांदुला है, तो हसदेव नदी नहीं है। हसदेव नदी सीधा यहाँ पर आपके महानदी में मिल जाती है, तो इसका राइट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा। अगला है टाइगर पॉइंट जलप्रपात इस राज्य के किस जिले में स्थित है? टाइगर पॉइंट जो कि बहुत ही प्रसिद्ध फेमस है, तो किस जिले में स्थित है? तो बस्तर, कोरिया, सरगुजा, जशपुर। तो इसका राइट आंसर यहाँ पर सरगुजा हो जाएगा, जो कि टाइगर पॉइंट कहाँ स्थित है? सरगुजा जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन, माडम सिल्ली बांध किस जिले में है? माडम सिल्ली या मुरुम सिल्ली दोनों एक है। तो माडम सिल्ली बांध कहाँ है? धमतरी, रायगढ़, कोरिया, सरगुजा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर यहाँ पर धमतरी हो जाएगा, जो कि माडम सिल्ली मुरुम सिल्ली बांध है, जो कि बहुत ही फेमस बांध है। साथ ही साथ वहाँ पर गंगरेल डैम भी है, आप सभी को मालूम होगा। धमतरी में यहाँ पर मुरुम सिल्ली है, गंगरेल है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, राज्य में सिंचाई का सर्व प्रमुख साधन है। राज्य में सिंचाई का सर्वप्रमुख क्या है? तो नहरें हैं, ट्यूबवेल है, तालाब है, कुआं है। तो इसका राइट आंसर यहाँ पर नहरें हो जाएगा। छत्तीसगढ़ में सबसे अधिक जो सिंचाई का साधन है वह नहरों से होती है, तो उसका राइट आंसर यहाँ पर नहर हो जाएगा। इसके बाद ट्यूबवेल है, फिर तालाब है, फिर कुआं है, इस तरह से इसको पूछा जाता है। अगला है सत्रहवां नंबर क्वेश्चन, कृषि एवं संबद्ध क्षेत्र में कौन सा क्षेत्र शामिल नहीं है? तो यहाँ आपको बतानी है कृषि और उससे संबंधित क्षेत्र में कौन सा क्षेत्र शामिल नहीं है। तो कौन कौन सा क्षेत्र यहाँ पर शामिल नहीं है कृषि में, तो आइए इसको देख लेते हैं। तो उसका सही आंसर खनन एवं उत्खनन, जो कि कृषि क्षेत्र में नहीं आता। बाकी आपका पशुपालन है, मछली पालन है, वनोद्योग है, ये सभी कृषि के क्षेत्र में आते हैं। बाकी खनन उत्खनन जो कि प्राथमिक क्षेत्र में आता है, जो कि कृषि क्षेत्र में शामिल नहीं है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ राज्य का सबसे पुराना अभ्यारण्य कौन सा है? तो पामेड़ है, सीता नदी, कोमरदा, सिमरसोत। छत्तीसगढ़ राज्य का सबसे पुराना अभ्यारण्य कौन सा है? तो इसका राइट आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा, सीता नदी अभ्यारण्य, जो कि सबसे पुराना है, जो कि आपको धमतरी जिले में देखने को मिल जाएगा। अगला है, भारत में वन क्षेत्र की दृष्टि से छत्तीसगढ़ राज्य का क्रम कौन सा है? भारत देश में छत्तीसगढ़ का स्थान किस क्रम पर है, किस क्षेत्र में? वनों की दृष्टि से। तो पहला है, दूसरा, तीसरा, चौथा। तो इसका राइट आंसर तीसरा हो जाएगा। वनों की दृष्टि से तीसरे नंबर पर है, पहला एमपी अरुणाचल, फिर आपका यहाँ पर छत्तीसगढ़। अगला है, छत्तीसगढ़ में सैनिक स्कूल किस जिले में स्थित है? आप सभी को मालूम होगा। तो छत्तीसगढ़ में नांदगांव है, बस्तर, सरगुजा और रायगढ़। तो इसका राइट आंसर सरगुजा हो जाएगा। सरगुजा ज़िले में यहाँ पर जो कि सैनिक स्कूल है, जो कि अंबिकापुर में है, छत्तीसगढ़ का जो फेमस स्कूल सैनिक स्कूल सरगुजा में। अगला है, अगडी हवाई पट्टी किस ज़िले में स्थित है? तो यहाँ पर देख सकते हैं अगडी जो हवाई पट्टी किस ज़िले में है, तो आइए देख लेते हैं किस ज़िले, तो अपना अंबिकापुर, जशपुर, बालोद, बैकुंठपुर। तो ये शहर है जो कि बैकुंठपुर है, आपका कोरिया का जो मुख्यालय है। तो यहाँ पर जो हवाई पट्टी है बैकुंठपुर में। अगला है ट्रैफिक पार्क कहाँ स्थापित है? तो बाईस नंबर का क्वेश्चन है, ट्रैफिक पार्क कोरबा, जांजगीर चांपा, बिलासपुर, रायगढ़। तो कौन सी जगह में है? तो ट्रैफिक पार्क बिलासपुर में बनाया गया है, तो उसका सही आंसर बिलासपुर हो जाएगा। अगला, छत्तीसगढ़ में रेलवे माल बोगी मरम्मत केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो छत्तीसगढ़ में रेलवे माल बोगी मरम्मत केंद्र कहाँ स्थित है? तो रायसेन, रायपुर, रायगढ़, शाजापुर। तो उसका सही आंसर यहाँ पर रायपुर हो जाएगा। तो रायपुर जो डिवीज़न है वहाँ पर रेलवे बोगी मरम्मत केंद्र स्थापित है। अगला है, छत्तीसगढ़ के किस मुख्य खनिज की रॉयल्टी दर टन अधिक रहती है? छत्तीसगढ़ में किस मुख्य खनिज है, मतलब कौन सा मुख्य खनिज है जिसकी रॉयल्टी दर टन सबसे अधिक रहती है? तो कोयला है, लौह अयस्क है, बॉक्साइट है, चूना पत्थर है। तो इसका सही आंसर यहाँ पर लौह हो जाएगा, जिसकी रॉयल्टी सबसे अधिक होती है, तो लौह अयस्क हो जाएगा। अगला है, निम्न में से छत्तीसगढ़ के किस जिले में हीरा पाया जाता है? तो बलौदा बाजार, दंतेवाड़ा, गरियाबंद, महासमुंद। तो प्रमुख रूप से जो हीरा पाया जाता है वह गरियाबंद के देवभोग में पाया जाता है। तो क्योंकि देवभोग एक तहसील है और गरियाबंद में यह हीरा है जो प्रमुख रूप से पाई जाती है। छत्तीसगढ़ का क्रम जनसंख्या वाले राज्य में है, तो आठवां, दसवां, बारहवां, सोलहवां। तो छत्तीसगढ़ का जो क्रम है जनसंख्या के मामले में कौन से क्रम पर है? तो इसका जो सही आंसर है तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर सोलहवां हो जाएगा, जो कि जनसंख्या के क्रम में सोलहवें स्थान पर है। अगला है, जिला न्यायाधीश शब्द संविधान के किस अनुच्छेद से आया है? तो आइए देख लेते हैं, अनुच्छेद 230, अनुच्छेद 231, अनुच्छेद 232, अनुच्छेद 233। तो इसका सही आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा, अनुच्छेद 233। अगला प्रश्न है, रामाश्वमेध के रचयिता है तो भास्कर भट्ट है, बाबू रेवाराम, गंगाधर, गोपाल चंद्र। तो इसका सही आंसर यहाँ पर बाबू रेवाराम हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में से पद्मश्री सम्मानित छत्तीसगढ़ की गायिका कौन है? तो अलका चंद्राकर, कविता वासनिक, ममता चंद्राकर, जोशी बहन है। तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, ममता चंद्राकर, जिसको पद्मश्री अवार्ड दिया गया है। अगला प्रश्न, छत्तीसगढ़ के सरगुजा संभाग की अनुसूचित जनजाति कौन नहीं है? तो उरांव, कंवर, हलबा, गोंड। कहने का मतलब है कि सरगुजा संभाग में इनमें से कौन सी जनजाति नहीं रहती? तो कौन सी जनजाति है? तो हलबा जनजाति जो कि बस्तर क्षेत्र में अधिकांश पाई जाती है, और आपको सरगुजा संभाग में उरांव है, कंवर है, गोंड, इन जनजातियों की प्रमुखता अधिक है। अगला है इकतीसवां नंबर, इनमें से किस जनजाति की भूमि से जाना जाता है। इनमें से कौन सी जनजाति को भूमि के नाम से जाना जाता है? तो बस्तर और रायपुर, जांजगीर, बीजापुर। तो जनजाति की भूमि किसको कहा जाता है? तो इसका सही आंसर यहाँ पर बस्तर हो जाएगा। बस्तर को जनजाति की भूमि कही जाती है। कुड़ुक बोली कौन बोलते हैं? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कमार, कोल, उरांव, गोंड। कुड़ुक बोली कौन बोलते हैं? तो कुड़ुक उरांव जनजाति के लोग बोलते हैं। अब किस तरह के कुड़ुक बोली होते हैं आप सभी को जो उरांव होंगे उनको मालूम होगा कैसे बोली रहता है। अगला है, इस राज्य के निम्नलिखित में से किस जनजाति का मुख्य कार्य यहाँ पर बांस शिल्प है? तो हलबा, कंडरा, कठिया, बिरहोर। तो बांस का जो कार्य कौन लोग करते हैं? तो कंडरा जनजाति के लोग बांस शिल्प का कार्य करते हैं, तो उसका सही आंसर बी हो जाएगा। अघरिया जनजाति का परंपरागत कार्य कौन सा है? तो अघरिया जो जनजाति है उनका परंपरागत कार्य कौन सा है? तो लौह शिल्प, काष्ठ शिल्प, गोदना शिल्प या बांस शिल्प। तो इसका थर्टी फोर का राइट आंसर ये हो जाएगा लौह शिल्प। हुलकी नृत्य कौन करते हैं? हुलकी पाटा जो नृत्य होता है कौन से जनजाति के लोग करते हैं? तो मुरिया जनजाति, बैगा, कमार, उरांव। तो हुलकी जो नृत्य है कौन से जनजाति के लोग करते हैं? तो ये हो जाएगा मुरिया जनजाति के लोग। अगला प्रश्न है, भुंजिया अनुसूचित जनजाति का लाल बंगला है। आईएमपी प्रश्न, शयन कक्ष, रसोई घर, मेहमान घर, डाकघर। तो लाल बंगला रसोई घर को कहा जाता है जो कि भुंजिया जनजाति का है। तो क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है, लाल बंगला किस जनजाति से संबंधित है? तो भुंजिया। और यहाँ पर लाल बंगला किसको कहा जाता है? तो रसोई घर को। अगला क्वेश्चन, बस्तर में चावल से निर्मित मादक पेय को कहा जाता है? तो शराब, सल्फी पेय, लंदा। तो इसका सही आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर लांदा हो जाएगा, जो कि बस्तर में चावल से निर्मित जो मादक पेय पदार्थ है उसको लांदा कहा जाता है। अगला है, भरथरी गीत का मुख्य वाद्य यंत्र क्या है? सारंगी, तंबूरा, वीणा, नारंगी। तो इसका सही आंसर सारंगी हो जाएगा। भरथरी में सारंगी जो होती है यहाँ पर वाद्य यंत्र वो महत्वपूर्ण रहता है। अगला है, भड़ौनी गीत किस अवसर पर गाया जाता है? तो भड़ौनी गीत किस अवसर पर गाया जाता है? जन्म, मृत्यु, फसल कटाई, विवाह। तो भड़ौनी गीत विवाह के अवसर पर गाया जाता है। तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा। तो इस तरह आप सभी के लिए लगभग चालीस उनतालीस क्वेश्चन कंटिन्यू क्लास आते रहेगा आपके C G G S, India G S और करंट अफेयर के, इंडिया और सी जी दोनों का करंट अफेयर रहेगा। लगभग आपको चालीस प्रश्नों का यहाँ पर तैयारी अच्छे से करवाई जाएगी। साथ ही साथ यहाँ पर अगर आईटीआई वाली जो फिटर ट्रेड का या इत्यादि कुछ कुछ जो ट्रेडों का अगर अ, जो समझने लायक बुक अगर मिल जाती है तो मैं उसको भी कराने की कोशिश यहाँ पर रहेगा। बट ये जो है मेरे समझ की उसको मैं यहाँ पर करा रहा हूँ। बाकी आप आईटीआई वाले जो बुक है उसको आप ले लीजिए मार्केट से अगर उपलब्ध होगा तो, या पुराने जो आईटीआई वाले बुक है उसको भी आप पढ़कर अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। तो कंटिन्यू आप चैनल से बने रहिए, जुड़ जाइए, कंटिन्यू चैनल को वॉच करते रहिए, क्योंकि क्लास आ जाता है, बहुत सारे अभ्यर्थी देख नहीं पाते। तो आप सीधे DK general study channel में जाया करें और अंदर जाके देखा करें कि क्या-क्या।